और इंज्यानियू संवराता ने मयंग जोशी के साथ खास बातचीत की है सुनी है स्थोराम भोने क्या कुछ का जोशी इस वक्त हमारे साथ हैं जिनोंने हाल ही में समाजवादी पार्टी का दामन धामा है मयंग सबसे पहरे तो आज सेवन्थ फेज यानि की अंतिम फेज है चुनाओ का क्या लग रहा है आपको क्या नतीजे आने वाली है नतीजे आज तो देखिए मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी के पक्ष में बहुत बड़ी लहर है और जो यह साथवाँ फेज है दो जिले छोड़ दीजे तो बागी सारे समाजवादी पार्टी के फेवर में जाने वाले हैं और मैं सिर्फ इस लिए नहीं बोलना चाहता है क्योंकि मैं समाजवादी पार्टी में हूं मगर जो मैंने भी अनालेसिस करी अभी तक की आई फील कि हम लोग बहुती कमफुटिबल मजॉरिटी के साथ सत्ता मैंग अखिलेजी को सत्ता मैंस अब कोई नहीं रोग पाएगा मयंक आपने बहुती जल्दबाजी में समाजवादी पार्टी का दामन थामा क्या लगता है बीजेपी में क्या कमिया रह गई थी जिसको पूरा करने के लिए आपने इस पार्टी को चुना जल्दबाजी में नहीं किया अगर जल्दबाजी की हो थी तो जिस दिन चुनाओ उसे नीजर्क रियाक्शन बोलते हैं आज जो हमने किया अपना समय लिया पूरा फरवरी का महिना था मेरे पास सोचने के लिए वेचारने के लिए अपनी टीम से बात करने के लिए और सब को कॉन्फिटेंस में लेने के बाद हम लोगों ने नड़ने ही लिया कि भई जो व्यक्ति जो पार्टी हमारे भविश्य के लिए अच्छा सोच रही है हमारे किसानों के लिए महिलाओं के लिए युवाओं के लिए हम लोगों उस पक्ष के साथ खड़ा होना चाहिए और विभाजन कारी जो लोग बातें कर रहे हैं बुल्डोजर हो चाहिए हवा निकालना हो चाहिए रंग हो किसी टोपी का मुझे नहीं लगता कि एक युवाओं पड़े लिखे युवाओं होने के साथ मुझे इस तरिकी के राजिदी के साथ खड़ा होना चाहिए लखनो कैंट सीट काफी वी आईपी सीट मानी जाती है वहाँ से शायद आपको टिकेट मिल सकता था लेकिन इस बार क्योंकि समाजवादी पार्टी से आपको टिकेट नहीं मिला है इसका कहीं न कहीं एक अफसोस लगता है मला लगता है आपको को मेरी मान को दो पर जिताया, लोग समा में हम जीत के जाते थे यहां से, तो जाहर सी बात है कि निराशा होती है, लेकिन निराशा इसलिए भी होती है, क्योंकि जो मानक भरती एंता पाटी सेट करती है, वो मानक मुझे परिभाशित नहीं है, कि मैंग जोशी के लिए परिवारवाद है बाकि जो मानुभाओं उनके पुत्र सुपुत्र पौत्र लड़ रहे उनके लिए नहीं है तो यह प्रशने आप अगली बार उनसे पूछे कि वह आपने क्या नॉर्म सेट किया है ताकि जो आने वाली पीडियां जो पार्टी में आने वाले समय में क्या लगता है आप लोग एक पार्टी के साथ ही काम करेंगे या अलग-अलग में ही रहेंगे अनेकों परिवार है आपके बाहु धारन है सिंद्या जी का परिवार था इतने वर्शों दश्कों अभी समाजवादी पार्टी से एक समाजवादी पार्टी तो आज की दिन वो भी भरती इंता पाटी में है और मैं समाजबादी पाटी में एक कारे करता के रूप में आयो और मैं बहुत प्रसंद हूँ आज एक आखरी सवाल ये भी जाना चाहूंगी जो पाटी है बहुत तरीके के बाते करती है चाहे वो बिजली फ्री देनी की बात हो, चाहे वो बुल्डोजर की बात हो, चाहे वो हिजाब की बात हो, आप इन सारे चीज़ों को किस तरीके से देखते हैं? देखे मुझे हताशा दिखती है, जो रूलिंग पार्टी है, अगर आपने पांच वर्ष इतने अच्छे कारे किये होते हैं, तो आज हम उन कारे को लेकि जनता की बीच में जा रही होती हैं, लेकिन अब आपके पास क्योंकि नहीं है कुछ गिनाने या बताने को, या आपके पीट ठोक रहे हैं, आपने सारे जहाज बेच दिये, ये तो पहले दी नहीं चाहके ले आना चाहिए सबको, मुझे आदा है कि स्वर्गिया सुष्मा सुराजी जब मंतरी थी, तब गल्फ में क्राइसिस हुई थी, सबको ले ही ती पहले दी नहीं चाहकर करके, तो ये तो हमारे हर जगे एक सम्मीती चलती है, उसके लोग हैं, हर जिले में जोड़े हुएं, उनसे हम लोगों ने जो फीड़बैक लिया है, तो आज के दिन हम लोग कम्फोटिबल मजॉर्टी के बहुत पास हैं, सात्वे फेस से पहले, और सात्वे फेस जैसे मैंने आपने का तिर फिर से सत्ता में आ सकती है, फिलाल कौन सी पार्टी रूल करने वाली है उत्तरप्रदेश में, ये तो दस मार्श को पता चल जाएगा, लगना उसे वीडियो जनलिस सूरिया के साथ मैंने किता सरीन, इंज्यानियूस के लिए